नमस्कार, Bharat Express देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ चेल्सी सिंह। ज्योतिष विज्ञान के विशेष कार्यक्रम नक्षत्र में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि ज्योतिष विज्ञान हमारे जीवन के लिए कितना शुभकारी है, क्योंकि कभी-कभी मनुष्य के जीवन में ऐसी ऐसी बाधाएं आती हैं, ऐसी समस्याएं आती हैं जिनसे पार पाने के लिए मनुष्य बहुत संघर्ष करता है। लेकिन क्या आप जानते हैं, इन्हीं तमाम समस्याओं का विज्ञान है ज्योतिष विज्ञान, जिससे कठिन से कठिन बाधा भी आसानी से दूर हो जाती है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि क्या यह संभव हो सकता है, अगर हाँ तो फिर कैसे? तो चलिए इन सवालों के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य डॉक्टर आचार्य मनोज नैयर जी। आचार्य जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद चेल्सी जी आपका। Bharat Express के सभी दर्शकों को मेरा हार्दिक प्रणाम।
तो बिल्कुल बहुत सारी जानकारी आप तक पहुंचाएंगे, आप देखते रहिए हमारा खास कार्यक्रम नक्षत्र, क्योंकि आज उस कार्यक्रम से हम बात करने वाले हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है, आज क्या करें और क्या ना करें, आपका लकी नंबर क्या है, साथ ही साथ जानेंगे कैसा होगा आपके भाग्य का मीटर, इसको लेकर भी चर्चा करेंगे। और साथ ही यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं छठे भाव में स्थित राहु के फल के बारे में। तमाम सारी जानकारी आप तक पहुंचाने वाले हैं, आप लोग के सवाल यहाँ पर लेने वाले हैं और आप तक वो उपचार पहुंचाने वाले हैं। यहाँ आचार्य जी आपकी कुंडली देखते हैं, जो भी डिटेल्स आप भेजते हैं उसके माध्यम से, और आपको बताते हैं क्या समस्या आ रही है, कौन कौन सी बाधाएं आपके जीवन में चल रही हैं या जो कष्टों से आप गुजर रहे हैं उनका क्या कुछ कारण है, और कारण के साथ साथ आपको निवारण भी बताते हैं। इसलिए आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये खास कार्यक्रम आप सभी लोगों के लिए। तो चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले बात करेंगे आज के राशिफल को लेकर। सबसे पहले पहली चार राशियां मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क। आचार्य जी से जानेंगे इन चार राशियों का आज का राशिफल।
मेष राशि वाले, आज आप कोई नया ज्ञान अर्जित करने वाले हैं, कोई नई दिशा आज आपको प्राप्त होगी। दिन की शुरुआत अपने पिता या बड़े भाई से करें तो दिन की शुभता और बढ़ेगी। भाग्यशाली संख्या है पाँच और भाग्य का मीटर पिचहत्तर प्रतिशत आपको सहयोग करेगा। वृषभ राशि वाले, आज किसी धार्मिक यात्रा की प्लानिंग हो सकती है, कोई बड़ा धार्मिक आयोजन में आप शामिल हो सकते हैं। आज गौ माता की सेवा करने से दिन की शुभता बढ़ेगी। भाग्यशाली संख्या है दो और भाग्य का मीटर आज पिचासी प्रतिशत सहयोग करेगा। मिथुन राशि वाले, आज संयम से काम लेना होगा। जल्दबाजी में लिया हुआ निर्णय आज धन की हानि करता हुआ दिख रहा है। भाग्यशाली संख्या है चार और भाग्य का मीटर आज केवल पैंतालीस प्रतिशत सहयोग करेगा।
कर्क राशि वाले, भूमि संबंधित कोई निर्णय आज लेना है तो आज ना लें। यदि कोई भूमि से संबंधित कार्य करेंगे तो उसमें नुकसान होने का डर है। आज स्थिति आपके पक्ष में नहीं है। भाग्यशाली संख्या है सात और भाग्य का मीटर आज पचपन प्रतिशत आपको सहयोग करेगा।
तो बिल्कुल यहाँ आचार्य जी ने पहली चार राशियों के बारे में बताया, उनका आज का rashiphal बताया। लगातार दर्शकों आपके टेलीविजन स्क्रीन पर मेल आईडी फ्लैश हो रही है, वो इसीलिए ताकि आपके जीवन में जो भी सारे प्रश्न हैं, कोई क्वेरी है या किसी प्रकार की कोई बाधाएं हैं, कष्ट है, दिक्कतें हैं और उनको आप दूर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेल आईडी पर हमें मेल कर सकते हैं। जो भी आपकी डिटेल्स हैं वो चार डिटेल्स देखकर, यानी कि name, place, date of birth और टाइम, ये चार चीज़ें भेजकर अपना सवाल भेज सकते हैं। और यहाँ आचार्य जी आपको बताते हैं क्या कुछ समस्या है और आपको उपचार बताते हैं जिसके माध्यम से बड़ी से बड़ी समस्या को आप आसानी से दूर कर सकते हैं। आचार्य जी, हमारे पास जो मेल आया है लवलीन कौर का है और जलंधर पंजाब से, डेट ऑफ बर्थ इनकी छः दो उन्नीस सौ बानबे, समय है पाँच बज के चालीस मिनट सुबह का। प्रश्न इनका कि शादी को छह साल हो गए हैं, अभी तक संतान नहीं हुई है, कब होगा, योग कब के बन रहे हैं और रुकावट जो आ रही है उसका कुंडली के माध्यम से आप उपाय बताएं।
आइए इनकी कुंडली पर चलते हैं। इनकी जो कुंडली है वो धनु लगन और कुंभ राशि की है और संतान अभी तक प्राप्त नहीं हुई। विवाह को छह वर्ष हो चुके हैं। पंचम भाव को यदि हम देखें तो मंगल की राशि उदित होती है और मंगल लगन में विराजमान है। शत्रु शुक्र और शत्रु परम शत्रु राहु के साथ केतु की पूर्ण दृष्टि, केतु जो कि रुकावटें दे रहे हैं। मंगल की स्थिति बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और आपके अकारक की दशा चल रही है, शनि और चंद्र की दशा जो कि अपने आप में विष दशा भी है। आपका एक गोचर से आपको सपोर्ट एक योग से बन रही थी, क्योंकि आपके गुरु जो हैं अभी पंचम भाव पर चल रहे थे, वो भी अब एक दो दिन में वहां से निकल जाएंगे, निकल चुके हैं। इस स्थिति को देखते हुए अभी आपको इंतज़ार करना होगा, कम से कम एक वर्ष का इंतज़ार करना होगा। और आपको क्या करना है, आपको काले सफ़ेद कुत्ते की सेवा करनी है, केतु के उपाय करने हैं, क्योंकि केतु बहुत ज़्यादा इसमें रुकावटें ला रहे हैं। साथ साथ हनुमान जी की उपासना करें, बजरंग बाण का पाठ करें, लड्डू गोपाल जी की सेवा करें और एक मंत्र का जाप करें, श्री कृष्ण के संतान गोपाल मंत्र। इस मंत्र का जाप रोज ग्यारह पाँच से ग्यारह माला करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो अगले एक वर्ष में आपका योग बन जाएगा। और एक मूंगा रतन आप धारण करें।
बिल्कुल, उम्मीद करते हैं कि जो भी उपचार हैं उन्हें आप ज़रूर करिएगा और जल्दी समस्या का समाधान होगा। आचार्य जी, एक और प्रश्न यहाँ पर लेना चाहेंगे। गौरिका हैं जो कि बर्थ प्लेस इनकी फरीदाबाद है, डेट ऑफ बर्थ इनकी पंद्रह बारह उन्नीस सौ पंचानबे, समय है एक बज के पंद्रह मिनट दोपहर का।
प्रश्न इनका है कि ये एच आर की जॉब में है, लेकिन अभी जॉब से बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं है। इनका प्रश्न है कि कब तक अच्छी जॉब मिलेगी, आप समय बताइए।
आइए इनकी कुंडली पर चलते हैं। इनकी जो कुंडली है मीन लगन और कन्या राशि की है। एच आर की जॉब करती हैं लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा। दशम भाव को देखते हैं जहां पर गुरु की राशि में गुरु खुद विराजमान है। हंस राजयोग की उत्पत्ति है। जीवन में बड़ी सफलता अवश्य मिलेगी, व्हाइट कॉलर जॉब में ही मिलेगी, लेकिन वहां पर उसके शत्रु बुध और शुक्र साथ विराजमान है, मंगल भी वहीं है। चार बड़े ग्रह दशम पर हैं, इसलिए वो आपके अंदर ऑप्शंस बहुत क्रिएट कर देते हैं आपके माइंड में कि आपको हमेशा दुविधा रहती है, मैं यहाँ जाऊँ या वहाँ जाऊँ। इसी वजह से आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता। राहु शनि की दशा है, राहु और शनि की दशा जो कि गुरु के परम शत्रु हैं दोनों ही, इसलिए अभी आपको ये लाभ मिलना बहुत मुश्किल है। मई दो हज़ार पच्चीस के बाद आपका समय शुभ आएगा, जब बुध की दशा आएगी और बुध दशम में विराजमान होंगे। आपको तब तक संयम करना चाहिए। एक मोती रतन धारण करें, मोती रतन धारण करें और हर गुरुवार को मंदिर के अंदर पीली चने की दाल, पीला कपड़ा धर्म स्थान पर दान करते रहें और केले के पेड़ की सेवा करें, वहां उसे गंगा जल से सींचें। ये दो कार्य आप करें। केसर का तिलक लगाकर रोज अपने कार्यस्थल पर जाएं। ये कार्य जब आप कर लेना शुरू कर देंगे तो आपको सेटिस्फेक्शन आना शुरू हो जाएगा और आने वाला भविष्य तो आपका गुरु की वजह से उज्जवल है।
जो बिल्कुल जो भी उपचार बताए हैं या फिर जो भी आपके सवालों के जवाब दिए हैं उनका जरूर ध्यान रखिएगा, जल्दी समस्या का समाधान होगा। आगे दर्शकों बात करेंगे सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशियों को लेकर। आचार्य जी से जानेंगे इन चार राशियों का आज का rashiphal.
सिंह राशि वाले, आज आपके ऊपर किसी षड्यंत्र द्वारा कोई महिला लांछन लगा सकती है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए। भगवान कृष्ण की आज आराधना करें, उनको गाय का घी अर्पण करें। भाग्यशाली संख्या है आठ और भाग्य का मीटर आज केवल चालीस प्रतिशत सहयोग करेगा। कन्या राशि वाले, आज आपको कोई त्वचा संबंधित रोग होता दिख रहा है, कोई एलर्जी हो सकती है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें और गणपति देव की यदि आराधना करेंगे तो दिन निकल जाएगा। भाग्यशाली संख्या है एक और भाग्य का मीटर आज पचास प्रतिशत आपको सहयोग करेगा। तुला राशि वाले, जो लोग वाहन खरीदना चाहते हैं या कोई प्रॉपर्टी की डील करना चाहते हैं आज कर लें। दिन बेहद शुभ है आपके लिए। माँ लक्ष्मी को इत्र भेंट करेंगे तो दिन की शुभता और अधिक बढ़ेगी। भाग्यशाली संख्या है चार और भाग्य का मीटर आज पचानवे प्रतिशत सहयोग करेगा।
वृश्चिक राशि वाले, कोई छोटी धार्मिक यात्रा आज हो सकती है। आज आप गरीबों की सेवा करने जा रहे हैं। बजरंग बाण का पाठ करना आज आपके लिए बेहद लाभकारी है। भाग्यशाली संख्या है आठ और भाग्य का मीटर आज अस्सी प्रतिशत आपको सहयोग करेगा।
तो बिल्कुल यहाँ आचार्य जी ने अन्य चार राशियों के बारे में बताया, उनका आज का राशिफल बताया। आचार्य जी, इसके बाद जो हमारा प्रश्न है वो छठे भाव को लेकर के है, क्योंकि हम राहु की सीरीज की बात कर रहे हैं और ऐसे में आपसे जानना चाहेंगे कि अगर छठे भाव में राहु विराजमान होता है क्या कुछ फल देता है।
धन्यवाद चेल्सी जी। राहु की सीरीज पर आज हम पहुंचे हैं छठे भाव पर। छठा भाव छठा भाव रोग का है, विशेषकर रोग से लड़ने की शक्ति भी देता है ये भाग। छठा भाव ऋण का भी है, छठा छठा भाव हमारे शत्रु का भी है। विशेषकर छठे भाव को अच्छा भाव नहीं माना जाता, लेकिन राहु यहाँ पर शत्रुहंता योग बना देते हैं। आपके शत्रु हमेशा ही आपसे पराजय होते हैं। आइए जानते हैं राहु यहाँ और क्या क्या देते हैं। छठे भाव में स्थित राहु अनिष्ट का निवारण करते हैं, अर्थात आपके जीवन में से अरिष्ट को दूर करते हैं, बुराइयों को दूर करते हैं। आपके जीवन के कष्ट नष्ट होते हैं। आप बेहद पराक्रमी और शक्ति संपन्न यहाँ राहु आपको बना देते हैं। आप धैर्यवान होते हैं, आप बुद्धिमान होते हैं, साहसिक और बड़े बड़े कार्यों को आप आसानी से अंजाम दे देते हैं। शारीरिक रूप से राहु यहाँ आपको निरोगी बनाते हैं और आप दीर्घायु भी होते हैं। आप शत्रुओं का नाश करने वाले और शत्रुओं को पराजित करने वाले होते हैं। आप प्रसिद्ध राज जैसी मान्यता को प्राप्त करते हैं। आप पर सरकार की कृपा रहती है। दूसरे धर्म के लोगों के द्वारा आपको लाभ मिलता है और धन प्राप्ति होती है। मलेच्छ जाति के राजा से आपको धन की प्राप्ति होती है। आप एक अमीर और धनाढ्य व्यक्ति होते हैं। आपके पास वस्त्र, वाहन, आभूषण हमेशा ही रहते हैं। आप भाग्यशाली होते हैं। धन आपके पास प्रचुर मात्रा में होता है। आपका जीवन साथी अच्छा होता है, लेकिन राहु के दुष्प्रभाव के कारण कभी-कभी आपकी संगति खराब हो जाती है। निम्न स्तर के लोगों के साथ आपकी मित्रता हो जाती है। आपकी नौकरी अस्थिर रह सकती है, कोई बाधाएं आ सकती हैं। आपके ननिहाल पक्ष में समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं और वहाँ पर कोई रोग या बड़ी दुर्घटना भी कभी-कभी देखा गया राहु यहाँ करवा देते हैं। यदि ये राहु यहाँ हो तो दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए और राहु के मंत्रों का जाप करना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी तमाम सारी जानकारी के लिए। आगे दर्शकों बात करेंगे धनु, मकर, कुंभ और मीन राशियों को लेकर। आचार्य जी से जानेंगे इन चार राशियों का आज का राशिफल।
धनु राशि वाले, आज सुखों की बौछार हो रही है, धन की वर्षा आज आपके ऊपर हो रही है। अपनी माताजी का आशीर्वाद लेकर आज घर से निकलें। भाग्यशाली संख्या है एक और भाग्य का मीटर आज नब्बे प्रतिशत आपको सहयोग करेगा। मकर राशि वाले, गायन के क्षेत्र में आज आपको सफलता मिलना तय है। आज जो लोग वाणी से काम लेते हैं उनके लिए दिन बेहद शुभ है। आज हरे वस्त्र धारण करें। भाग्यशाली संख्या है दो और भाग्य का मीटर आज अस्सी प्रतिशत आपको सहयोग करेगा। कुंभ राशि वाले, जल्दबाजी में आज कहीं भी धन व्यय ना करें। आज कोई परेशानी उत्पन्न हो सकती है, कोई आपको धन की हानि भी पहुंचा सकता है। भाग्यशाली संख्या है सात और भाग्य का मीटर आज पैंतालीस प्रतिशत सहयोग करेगा। मीन राशि वाले, आज वाहन ना चलाने की सलाह दी जाती है। दुर्घटना होने का प्रबल योग बना हुआ है, इसलिए ना वाहन चलाएं ना वाहन में बैठें। मूली का दान करना आज विशेष आपके लिए फलकारी रहेगा। भाग्यशाली संख्या है एक और भाग्य का मीटर आज पचास प्रतिशत आपको सहयोग करेगा।
और इसके बाद दर्शकों बात करेंगे बर्थडे टिप्स में, जिनका भी आज जन्मदिन है उन्हें कौन से टिप्स फॉलो करनी चाहिए।
जिनका भी आज जन्मदिन है उन्हें हमारी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आज पीपल के पेड़ की सेवा करें, उसे गंगा जल से सींचें, कच्चे दूध से सींचें, वहां एक दीपक जलाएं और आशीर्वाद लें। यदि ऐसा करेंगे तो पूरा वर्ष खुशियां और सफलताएं आपको प्राप्त होंगी।
और इसके बाद बात करेंगे मैरिज एनिवर्सरी टिप्स में, जिनकी भी आज शादी की सालगिरह है उन्हें कौन से टिप्स फॉलो करनी चाहिए।
जिनकी भी शादी की सालगिरह है, दोनों पति पत्नी को हमारी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आज भगवान कृष्ण को एक बांसुरी भेंट करके उनका आशीर्वाद लें। यदि ऐसा करेंगे तो दोनों का प्रेम आपस में बढ़ेगा, परिवार में खुशियां आएंगी और जीवन में सुमंगल ही सुमंगल होगा।
आगे बात करेंगे अवॉइड ऑफ the day में, यानी आज के दिन आपको कौन सी चीज का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है।
अवॉइड ऑफ the day में आज के दिन हमें लौकी का प्रयोग नहीं करना है, ये आज हमारे लिए अनिष्टकारी है।
और जाते जाते बात करेंगे टिप्स ऑफ the day में, ऐसे टिप जो आप सभी लोग के लिए लाभकारी साबित होगी।
टिप्स ऑफ the day में आज गरीबों को यथाशक्ति अधिक से अधिक मीठा दही देकर उन्हें खिलाकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। यदि ऐसा करेंगे तो उससे पूरा दिन आपका बहुत ही योगकारी, मंगलकारी और कल्याणकारी गुजरेगा।
इसी के साथ ही दर्शकों, समय हो गया आपसे विदा लेने का। आचार्य जी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद चेल्सी जी आपका। Bharat Express के सभी दर्शकों को मेरा हार्दिक प्रणाम।
बिल्कुल, Bharat Express के सभी दर्शकों का शुक्रिया लगातार हमारे साथ बने रहने के लिए, इतना प्यार और सहयोग के लिए। कल फिर आपसे मुलाकात होगी, कल फिर जानेंगे भविष्य आपका और आपका राशिफल। तब तक के लिए आप देखते रहिए Bharat Express. नमस्कार।